मैं उनके परिवार से मिलने आ जा रहा हूँ और सुप्रीब कोटे सुपोटो नोटिस दिया है सरकार को उम्भी बड़ी है सभी परिवार के लोगों कि अब नियाय मिलेगा सरकार को दिखाना चाहिए और सरकार को बताना चाहिए यह जो बड़े-बड़े विग्यापन सरकार देती है कि सरकार दमदार सरकार है तो दमदार सरकार को गरीबों के साथ ख़णा होना चाहिए जिने नियाय चाहिए दमदार सरकार उनके साथ खड़ी दिखाई दे लेकिन इधर तो देखने को मिलना है सामन भेजना, खाना पूर्टी करना है सुप्रीम कोड के बाद कुछ सरकार जागी है जाच क्या होगी हमें उम्मीद है कि नयाय मिलेगा और जो दोसी हैं उन्हें सरकार तुरंद भेजे क्या यही तरीका पहले होता था क्या यही तरीका होता था कि समन के साथ फूल भेजे जा रहे हो गुलदस्ता भेजा जा रहा हो और फिर जो गहे राजिमंत्री हैं कोई भी अधिकारी उनसे अगर पूछ साज के लिए जाएगा तो पहले उन्हें सलूट मारेगा और उसके पूछ साज करने के बाद सलूट मार करके फिर वापस हैं और जितने भी बीड़ित परिवार हैं जिनके घरों के सदस्यों की जान गई है दाड़ी के जढने से दाड़ी से जो कुछला गया उनको ग्रह राजमंत्री को स्तीफा देना चाहिए अगर ये मुझे जानकारी नहीं है लेकिन अगर ये जानकारी आपके मात्यां से मिल लई है तो जो ग्रह राजमंत्री है उनका नेपाल से पुराना रिष्टा है उस बॉर्डर से अगर उनका पुराना देखेंगे जैसा उन्होंने भाषण में कहा था अपने कि मुझे गहरे राजमंत्री मत समझो मुझे सांसाद या पिधायक मत समझो मुझे कुछ और समझो तो समझ लीजे नेपाल से उनका कैसा रिष्टा रहा है पहले का इसलिए अगर ये सूचना आपके माद्यम से यहां रही है और नेपाल भाग गये तो अब तो भारत सरकार को देखना पड़ाएगा अब तब देश सरकार के हाग में दो नहीं चीज बची है अब हमें उम्मीद है कि भारत सरकार भी अस्ता चेव करेगी और नेपाल गए तो उन्हें पकड़कर कि लाएगी तो दूसरी तरफ मंत्री जी दिल्ली में कारकरम कर रहा है तो कम्रुदि कर दो